इस वीडियो में दी हुई जानकारी इंटरनेट से ली गई है। हम इस वीडियो में किसी भी दवाई का प्रचार नहीं करते। किसी भी दवाई को इस्तमाल करने से पहले एक बार डॉक्टर से जरूर सलाह ले। अगर आप इस वीडियो को देखकर किसी दवा का उपयोग करत यह पेशाप करने में कठिनाई या अधिक बार शौचालय जाने की आवशक्ता जैसे लक्षनों से राहत दिलाने में मदद करता है यह प्रोस्टेट कैंसर की रोकथाम के लिए इस्तेमाल नहीं किया जाता है अरिटिन डी टैबलेट एमार को भूजन के साथ या बिना लिया जा सकता है लेकिन इसे प्रती एक दिन एक ही समय पर लिया जाना चाहिए आपका डॉक्टर आपके लिए सबसे उप्युक्त खुराक निर्धारित करेगा अधिक्तम लाब प्राप्ट करने के लिए तथा आपके लक्षनों का प्रभावी तरीके से इलाज करने के लिए स्खलन से जुड़ी समस्या शामिल हैं अगर यह साइड एफेक्ट आपको परेशान कर रहे हैं या ठीक नहीं हो रहे तो अपने डॉक्टर से सलाह करें आप चक्कर आना या बेहोशी भी महसूस कर सकते हैं जब आप पहली बार यह दवा लेना शुरू करते हैं तो यह द्वारा नहीं लिया जाना चाहिए इसे लेने से पहले अगर आपको लो ब्लर प्रेशर या लिवर या किड्नी की कोई बीमारी है तो अपने डॉक्टर को इसके बारे में बताएं यह दवा उप्यूक्त नहीं हो सकती है यह अन्य दवाओं को भी प्रभावित कर सकता है य आपको सेक्स के दौरान कॉंडोम पहनने की सलाह दी जा सकती है आपका डॉक्टर आपको अकसर अपना ब्लर प्रेशर चेक करवाने की सलाह दे सकता है शराब पीने से बचें क्यूंकि इस दवा से अत्यधिक चक्कर आ सकते हैं वीडियो को पूरा देखने के लिए धन्यव अगर आपको वीडियो अच्छी लगी हो तो वीडियो को लाइक करें और साथ ही हमारे चैनल को सब्सक्राइब करके नोटिफिकेशन बेल आइकॉन पर क्लिक करें और आल नोटिफिकेशन को क्लिक करें धन्यवाद